Hello everyone, welcome to our YouTube channel. तो चार पाँच दिन बाद आज क्लास हो पा रही है, लैपटॉप गया था रिपेयर होने तो वो हो गया है सही। तो स्टार्ट करते हैं आज हम विज्ञान की जो हमारी pedagogy चल रही थी उसकी unit 3 की दो यूनिट हमारी हो गई हैं। और जो सेकंड था यार उसका मैं PDF नहीं लगा पाया था, उससे पहले ही लैपटॉप में प्रॉब्लम आ गई थी, तो वो PDF भी मैं आज इंसर्ट कर दूंगा। अब आप जाके देखोगे तो आपको सेकेंड यूनिट का, आपको सेकेंड यूनिट जो है उसके डिस्क्रिप्शन में उसके PDF का लिंक मिल जाएगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं यूनिट थर्ड को। ज़्यादा बड़ी यूनिट नहीं है, थोड़ी छोटी यूनिट है, क्योंकि फर्स्ट यूनिट थी वो काफ़ी बड़ी हो गई थी इसकी, लेकिन ये यूनिट छोटी है, ज़्यादा बड़ी नहीं है। लेकिन चीज़ें जो इसमें है वो बहुत कमाल कमाल की चीज़ इसमें दे रखी हैं। तो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि किस तरह की चीज़ें इस यूनिट में हमें देखने के लिए मिलती हैं, ठीक। स्टार्ट करेंगे भाई। ये एक स्टेटमेंट लिखा हुआ है, थोड़ा अच्छा सा है इसलिए आ, मैंने कहा चलो आपको बता देते हैं। शिक्षण एक शिक्षक शिक्षार्थी के मध्य कक्षा की परिस्थिति में सूचना के आदान प्रदान की एक प्रक्रिया है, जिसमें पूर्व निर्धारित उद्देश्यों की पूर्ति करनी होती है और इसके प्रभावों को दोनों तरह मापा जा सकता है, तत्काल उत्पाद और मध्यवर्ती उत्पाद चरों के रूप में। इस स्टेटमेंट को एज it is हमें याद करना है कि इसमें से कोई सा ही वर्ड गायब होकर एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। इन्होंने सिर्फ ये बोला है कि शिक्षण शिक्षक शिक्षार्थियों के मध्य कक्षा की परिस्थिति में सूचना के आदान प्रदान की प्रक्रिया है, इंफॉर्मेशन को एक दूसरे के साथ साझा करना, यही शिक्षण है, ठीक है। इसमें पूर्व निर्धारित उद्देश्यों की पूर्ति करनी होती है, यही यही पॉइंट विकल्प बन सकता है। इसमें कौन किस प्रकार के उद्देश्यों की पूर्ति करना होता है, पूर्व निर्धारित, निर्धारित, अनिर्धारित या फिर जो भी है, ठीक है। तो जो पहले से निर्धारित कर रखा है यार इस क्लास का बच्चा, उसको ये ये चीज़ें आना चाहिए, तो उन उद्देश्यों की पूर्ति करना होता है। आगे बढ़े, इसमें अधिगम के उद्देश्य, शिक्षण की विधि। तो अमेरिकन वैज्ञानिक बी एफ स्किनर 1971 में कहा कि आप किसी को कुछ भी पढ़ा सकते हो बशर्ते आपको पढ़ाना आता हो। भाई सामने वाले व्यक्ति को पढ़ाना आना चाहिए, कोई भी किसी को कुछ भी पढ़ा सकता है, ठीक है। कोई हो सकता है कि मैथ्स का टीचर हो, बहुत बढ़िया मैथ्स का टीचर हो, लेकिन अगर उसे CDP पढ़ाना आता है तो वह CDP भी अच्छे तरीके से समझा सकता है, पढ़ा सकता है, ठीक है। वह बायो भी पढ़ा सकता है। बस बात यही है कि उसे वह सब्जेक्ट पढ़ाना आना चाहिए, कोई कुछ भी पढ़ा सकता है, ठीक। विधि की परिभाषा नीचे दी हुई है। अच्छा, जो विधि होती है पढ़ाने की, जो विधियां होती हैं, तो विधि की परिभाषा अलग अलग लोगों के अनुसार अलग अलग प्रकार से दी गई है। किसी शैक्षणिक संस्थान द्वारा प्रतिभागियों के एक समूह के साथ बनाए गए संबंध, जिसका उद्देश्य उसमें ज्ञान का व्यवस्थित रूप से वितरण करवाना होता है, ये विधि, इसे हम विधि कहते हैं, ठीक है। जिसमें क्या हो, इसका उद्देश्य होता है कि ज्ञान का व्यवस्थित रूप से वितरण करवाना। जब आप विधि के अनुसार चलते हो, यानी मेथड के अनुसार चलते हो, तो मेथड मतलब वही कि चीज़ों को एक सही तरीके से बताना। जैसे कि टीचिंग मेथड की बात करो, किसी व्यक्ति की टीचिंग मेथड अच्छी है, इसका मतलब है अच्छी तरह से सिस्टमेटिक वे में अपने ज्ञान को बच्चों के सामने प्रेषित कर पा रहा है और बच्चे उसके ज्ञान को समझ पा रहे हैं। हेंडरसन ने विधि की परिभाषा दी हुई है, इन्होंने सामान्य गुणों के सेट का पैटर्न है जो व्यवहार के सेट में प्रकट होता है। तो इस तरह से नीचे एक ब्राउडी ने भी परिभाषा दी है, आप चाहें तो पढ़ सकते हैं।
इन दोनों परिभाषाओं से ये चीज़ स्पष्ट हो जाती है कि विषय वस्तु का व्यवस्थित संगठन होता है विधि में और ज्ञान प्रदान करना और इसे ग्रहण करने की विधियाँ इसमें होती हैं। ठीक, आगे यहाँ पर कुछ विभिन्न उपागम इनके बीच संबंध दिया हुआ है, जिसमें वर्णनात्मक उपागम, खोज उपागम और जांच उपागम, तीन प्रकार के उपागम है। यहाँ पर मैंने इंग्लिश में लिखा हुआ है इसको। वर्णनात्मक को एक्सपोजिट एक्सपोजिटरी अप्रोच, डिस्कवरी अप्रोच और ये कौन सी जांच उपागम, तो एनक्वायरी अप्रोच। ठीक है, तीन पर तीन तरह की अप्रोचेस यहाँ पे दी रखी हुई हैं। संकेत वर्णनात्मक उपागम या प्रसारण उपागम में सभी संकेत शिक्षक द्वारा दिए जाते हैं। खोज उपागम में कुछ शिक्षक देता है, कुछ कुछ बच्चे देते हैं। जांच उपागम में शिक्षक कोई संकेत नहीं देता। ये एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। संरचना की बात करें तो उच्च संरच उच्च संरचित होता है, मतलब हाईली ऑर्गेनाइज्ड होता है ये। इसको थोड़ा एवरेज ऑर्गेनाइज रहता है, मतलब ज़्यादा ऑर्गेनाइज नहीं रहता। ये बिल्कुल भी ऑर्गेनाइज नहीं रहता, इसमें सब कुछ चलता जाता है, बस आपने शुरू कर दिया, अपने आप चीज़ें चलती ही जा रही हैं। फिर होता है शिक्षक अधिगम प्रक्रिया, पूर्णतः शिक्षक केंद्रित होती है, ये मामूली रूप से शिक्षक केंद्रित होती है और ये पूर्णतः शिक्षार्थी केंद्रित होती है। ठीक है, तो हम कह सकते हैं जो वर्णनात्मक या प्रसारण उपागम था ये थोड़ा सा टीचर से रिलेटेड था, तो ये थोड़ा ऑर्गेनाइज था। खोज उपागम बीच का हो गया, जो ना तो टीचर से पूरी तरह से रिलेटेड है ना तो बच्चे से पूरी तरह से रिलेटेड है। जांच उपागम या प्रक्रिया कौशल ये पूरी तरह से बच्चे से रिलेटेड है। ठीक, आगे बढ़ेंगे। हेंडरसन ने गणित के शिक्षकों को हजारों ऑडियो टेपों का व्यवस्थित रूप से विश्लेषण किया, मतलब मैथ्स का टीचर पढ़ा रहा है तो उन्होंने उसकी वॉइस को रिकॉर्ड कर ली और रिकॉर्ड करने के बाद फिर उसको एनालाइज करा। एनालाइज करने के बाद उसने किसी भी नियम को पढ़ाने के लिए चार सामान्य शिक्षण के रास्ते पहचाने। कोई भी आप बच्चे को नियम पढ़ा रहे हो या कुछ भी टॉपिक पढ़ा रहे हो तो उसके चार रास्ते इसने बताए। पहला बताया स्टेटमेंट ऑफ रूल, यानी कि एसआर, नियम का कथन एसआर। नियम का कथन शिक्षार्थी का, शिक्षार्थी या शिक्षक किसी के द्वारा भी, किसी के द्वारा हो सकता है, किसी के द्वारा हो सकता है, यानी कि कथन स्टेटमेंट है जो बच्चा ही बोल सकता है और टीचर ही बोल सकता है। फिर आता है सीआर, क्लियरिफिकेशन ऑफ रूल, नियम का स्पष्टीकरण, उदाहरणों, प्रदर्शन, सबूत होने के प्रमाण, उपनियम, इन सब की चर्चा के प्रयोग द्वारा। मतलब आप भाई स्टेटमेंट तो बता दिया अब रूल का, अब उसको क्लियर भी करना पड़ेगा ना, तो उसके क्लियरिफिकेशन के लिए एग्जाम्पल्स आप दे सकते हो, उसको प्रदर्शित कर सकते हो। फिर आता है जे आर यानी जस्टिफिकेशन ऑफ द रूल. ये क्रिया अध्ययन की सच्चाई पहचानती है, क्रॉस प्रूफ या विशेषज्ञों की राय आदि। विशेषज्ञों की राय लेकर या क्रॉस प्रूफ करके आप उस जो आपका नियम है उस नियम को जस्टिफाई करते हो। एप्लीकेशन ऑफ रूल ए आर, ये पक्का करने के लिए कि शिक्षार्थी सीखे हुए नियमों को दूसरी परिस्थितियों में प्रयोग कर सकते हैं या नहीं कर सकते, इसके लिए एप्लीकेशन हो गया। ठीक है, इनका जो सीक्वेंस है ये सीक्वेंस अलग-अलग मेथड में बदल जाता है। जैसे स्टेटमेंट ऑफ रूल, यहाँ पे तो जनरली लिखा है सबसे पहले S R statement of rule, C R clarification of rule, J R justification of rule, A R application of rule, और किस रूल में हम, किसमें हम क्या क्या करते हैं वो भी यहाँ पर लिखा हुआ है। लेकिन ये नियम आपके बदल जाते हैं। एक छोटा सा फॉर्मूला लिखा है शिक्षण की विधि का, शिक्षण की विधि बराबर विषय वस्तु प्लस विषय वस्तु की प्रोसेसिंग प्रसंस्करण। याद कर लेना, पूछा जा सकता है एग्जाम में। शिक्षण की प्रभाविता गणित की एक किरण की भांति है, जिसका आरंभिक बिंदु तो ज्ञात है परंतु अंतिम बिंदु सही नहीं है। भाई प्रभावी शिक्षक कैसे होगा? आप बोलोगे प्रभावी प्रभावपूर्ण यदि आपको शिक्षण मेथड अपनाना है तो आपको यहाँ से शुरू करना पड़ेगा, लेकिन जाना कहाँ तक पड़ेगा ये किसी को नहीं पता। जाना तो आपको अनंत तक पड़ेगा। जैसे कि मैथ्स में रे होती है जिसका एक पॉइंट तो पता होता है लेकिन अनंत अंत बिंदु आपको पता नहीं होता। इसी तरह से इफेक्टिवनेस ऑफ टीचिंग है, ठीक। अब यहाँ पर बात कर लें वर्णनात्मक उपागम या एक्सपोजिटरी अप्रोच या ट्रांसमिशन अप्रोच के बारे में। इस उपागम में शिक्षक शिक्षार्थियों को अधिक से अधिक सूचना कम से कम समय में पहुंचाता है, तो ये शिक्षक केंद्रित ही थी हमारी। ये उपागम शिक्षक को सहायता करता है वे सारी विषय वस्तु सीमित समय में शिक्षक शिक्षार्थियों को आसानी से पढ़ा दे, यानी कि जल्दी से जल्दी बच्चों को सारी चीज़ें पढ़ा दे। ये उपागम शिक्षक के सभी स्तरों पर सभी विषयों के लिए व्यापक रूप से प्रयोग किया जाता है। इस उपागम का मिस प्रमुख प्रस्तावक है डेविड पी आसुबेल। देखिए आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा CDP by deepak sir का, वहां पर मैंने डेविड आसुबेल का जो सिद्धांत है उसको बहुत बढ़िया तरीके से समझा रखा है, आप उसे देख सकते हैं। ये जो वर्ड लिया हुआ है ये एक्सपोजिशन से लिया हुआ है, जिसका अर्थ है व्याख्या स्पष्टीकरण करना। इसमें कई विधियां हैं, जिसमें वर्णनात्मक विधि, बताओ और करो विधि, निगमनात्मक विधि। तो ये जो तीनों विधि है ये इसी तरह में आ जाती है और ये पूरी तरह शिक्षक केंद्रित है। इस भाग में हम वर्णनात्मक विधि को विस्तार से पढ़ने वाले हैं। देखिए वर्णनात्मक जो विधि होती है, यदि शिक्षक का पहला कदम कक्षा में नियम या सिद्धांत या सामान्यीकरण का कथन या उद्देश्य कथन है, उसके बाद स्पष्टीकरण, फिर नियम का औचित्य बताना, फिर उसका प्रयोग करना है, तो हम वर्णनात्मक विधि करेंगे। टीचर सबसे पहले क्या कहता है कि नियम का सिद्धांत बताता है, यानी कि सबसे पहले स्टेटमेंट ऑफ रूल बताता है, फिर उसका क्लियरिफिकेशन करता है, उसके बाद जस्टिफिकेशन करता है और लास्ट में उसका अप्लाई करना बताता है कि इसको आप अप्लाई कहाँ करोगे। तो ये आपका आएगा वर्णनात्मक विधि के अंदर। याद क्या रखना है, जो DSSSB में यहाँ से क्वेश्चन आया हुआ था दो हज़ार उन्नीस में एक आध बार कभी आया था कि वर्णात्मक ऐसे ही कोई एक मेथड थी। देखो हम यहाँ पर और भी मेथड पढ़ने वाले हैं जिसमें इनका सीक्वेंस चेंज हो जाएगा। इनका कोई एक मेथड दे रखी थी और उसके अंदर इनका सीक्वेंस बताना था, करेक्ट सीक्वेंस क्या होगा, ठीक है। तो वर्णनात्मक विधि में आपको सीक्वेंस याद रखना, नॉर्मली सीक्वेंस है। सबसे पहले आप नियम बताओगे तो स्टेटमेंट ऑफ रूल, फिर आप उसको क्लियर करोगे तो क्लियरिफिकेशन ऑफ रूल, फिर आप उसको जस्टिफाई करोगे और लास्ट में आप उसको अप्लाई करना सिखाओगे बच्चों को। तो ये वर्णनात्मक विधि हो गई, टीचर सेंटर्ड अप्रोच हो गई, ठीक है। बताने की विधि, बताकर करने की विधि, भाषण विधि, वर्णनात्मक विधि, ये सारे इसी के एक रूप हैं। इसमें सबसे पहले एस आर आता है, फिर सी आर, फिर जे आर और लास्ट में ए आर।
नियम का कथन एग्जाम्पल के यहाँ एग्जाम्पल के माध्यम से इन्होंने बताया कि आप एस आर कैसे बताओगे, फिर आप उसका क्लियरिफिकेशन कैसे करोगे, ठीक है, फिर उसका आप जस्टिफिकेशन कैसे करोगे और लास्ट में उसको आप अप्लाई कैसे करना सिखाओगे, ठीक। अब इसके लाभ क्या क्या हैं वो हम पढ़ लेते हैं। वर्णनात्मक विधि के लाभ क्या हैं। विश्व भर में ये विधि या उपागम शिक्षकों को सबसे अधिक पसंद है, सबसे ज़्यादा पसंद करने वाली ये विधि है। बाकी दोनों उपागमों से अधिक लाभकारी भी है। इसके लाभ क्या क्या हैं? पहला है कि थोड़े समय में नए ज्ञान का प्रभावी ढंग से संप्रेषण, teacher as it is statement बच्चों के सामने दे देता है। जैसे कि आपने न्यूटन का थर्ड लॉ ऑफ मोशन पढ़ा होगा कि हर एक क्रिया के विपरीत प्रतिक्रिया होती है, ठीक है। टीचर ने बच्चे के सामने एक स्टेटमेंट बोल दिया। अब स्टेटमेंट बोलने के बाद एस आर हो गया, इसके बाद आ, जो टीचर होगा वो सी आर करेगा, इसको क्लियर करेगा एग्जाम्पल देकर, जैसे आप बॉल फेंकते हो तो बॉल वापस आ जाती है। फिर इसको जस्टिफिकेशन करने के लिए टीचर बॉल फेंक कर बताएगा और फिर अप्लाई करने के लिए बताएगा कि किस तरह से रॉकेट न्यूटन के थर्ड नियम का यूज़ करके ऊपर उड़ते हैं। और इसी पर बेस्ड है हमारा लॉ ऑफ मोमेंटम, ठीक है, कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम भी इसी पर बेस्ड है लगभग। तो वो चीज़ें टीचर फिर बाद में बताएगा। शिक्षार्थियों को विषय का गेस्टोलिक व्यू मिलता है, उन्हें अर्थपूर्ण मौखिक अधिगम होता है। गेस्टोलिक गेस्टोल्टिक व्यू क्या है? तो जो गेस्टोल्टवादी है, मुझे लगता है ये वहाँ से रिलेटेड, ये मुझे लगता है, मैं एकदम श्योर नहीं हूँ। आगे बढ़ते हैं। ये ज्ञानात्मक बौद्धात्मक उद्देश्यों के लिए प्रभावी है, यानी बच्चों का ज्ञान बढ़ता है और उनका बौद्धिक स्तर बढ़ता है। निर्णयात्मक सबूत इसमें नहीं मिलते। ये शिक्षा के उच्च स्तर पर सभी तरह के विषयों के लिए उपयुक्त है, इसलिए ये अभी भी सभी स्तर पर बड़े पैमाने पर उपयोग होता है। तो हम लोग हम लोग जो पढ़ते हैं या हम लोग जिस तरह से बच्चों को पढ़ाते हैं तो वो यही वाला रूल है जिस तरह से हम बच्चों को पढ़ा रहे होते हैं। तो हर तरह की शिक्षा में ये एप्लीकेबल है। सीमा इसकी क्या क्या है? अधिकतर शिक्षार्थी निष्क्रिय होते हैं, सभी संकेत शिक्षक देता है, बच्चे चुपचाप बैठे ही रहते हैं। रटने की आदत को बढ़ावा तो यार मिलेगा ही, पहले आप बच्चों को स्टेटमेंट रटा रहे हो, उसके बाद क्लियरिफिकेशन दे रहे हो। उच्च स्तरीय उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए प्रभावी नहीं है, इससे बच्चों के उच्च स्तर के उद्देश्य प्राप्त नहीं किए जा सकते कि बच्चे हर एक रूल को समझ के उसको अप्लाई करना सीख सके, चीज़ों को विश्लेषण करना, मूल्यांकन करना, सृजनात्मकता, ये सारी चीज़ें बच्चों में डेवलप नहीं हो पाती हैं। शिक्षक हर समय बच्चे पर ही निर्भर होता है, शिक्षार्थियों की सृजनात्मकता को अवसर नहीं मिलता, यानी कि बच्चों के अंदर क्रिएटिविटी डेवलप नहीं होती है। छोटी कक्षाओं की कक्षाओं के लिए यह उपयुक्त नहीं है, प्राइमरी एंड एलिमेंट्री के लिए यह नियम आपका उपयोग में नहीं आएगा, ठीक है। छोटी कक्षा में अगर बच्चों को आप नियम वगैरह रटाओगे तो नहीं रट पाएंगे। अब आती है डिस्कवरी अप्रोच, यानी कि खोज उपागम। इस विधि को Jerome Bruner, Hilda Taba, Robert Davis और अन्य कई हैं जिन्होंने इसकी बात करी है। नाम याद रखना, जेरोम ब्रूनर अलग अलग, यहाँ इन्होंने कॉमा लगा दिए, ये दोनों एक ही बात है, एक ही व्यक्ति है। हिल्डा टावा, रॉबर्ट रॉबर्ट डेविस, ये लोग खोज उपागम की बात करते हैं, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर वेरन कोलबर्न की एक बुक आती है first lenses intellectual arithmetic open the inductive method inductive method of instruction, यानी पढ़ने की आगमनात्मक विधि पर बौद्धिक तो ये जो बुक है इस बुक का नाम याद रखना किसकी है, कोलबर्न की है। ब्रूनर खोज उपागम के बारे में खोज उपागम से संबंधित है ये। खोज उपागम एक प्रक्रिया है, समस्या का, समस्या तक पहुंचने का तरीका है, ना कि एक उत्पाद या ज्ञान की एक विषय वस्तु। तो खोज प्रक्रिया एक उत्पाद नहीं है, एक प्रोडक्ट नहीं है जो बाद में निकल के आ रहा हो। खोज, खोजना क्या है, डिस्कवरी क्या है, एक तरह की प्रोसेस है जिसके माध्यम से आप एक प्रॉब्लम के सॉल्यूशन तक पहुंच पाते हो। खोज उपागम एक प्रकार का शिक्षण है जो शिक्षार्थियों को प्रश्नों की एक श्रृंखला के उत्तर देकर या एक सामान्य अवधारणा को प्रस्तुत करने के लिए बनाई समस्या को सुलझाकर अधिगम प्रक्रिया में सक्रिय भूमिका निभाने के लिए प्रेरित करता है। मेयर 2003 का ये स्टेटमेंट हो जाएगा। ये खोज उपागम के बारे में उन्होंने इस ऐसा बात बताई है। तो हम जान तो वही हो गया भाई, एक प्रश्नों की एक श्रृंखला के उत्तर देने के लिए आ, उत्तर देने के लिए एक भूमिका निभाता है आपका खोज उपागम। खोज उपागम में तीन प्रकार की विधियां आती हैं, एक खुली खोज विधि, निर्देशित खोज विधि और निगमनात्मक खोज विधि। क्या क्या है ये विधि, तो इनके बारे में बात कर लेंगे। ओपन डिस्कवरी मेथड यानी कि खुली खोज विधि अधिकतर वैज्ञानिक प्रयोग में लाते हैं, जबकि शिक्षक और शिक्षार्थियों को निर्देशित शिक्षक शिक्षार्थियों को निर्देशित खोज विधि द्वारा पढ़ाते हैं, यानी टीचर बच्चों को डायरेक्ट कर रहा होता है। निर्देशित खोज विधि में उदाहरण नियम का पैटर्न प्रयोग होता है। शिक्षक पहले के नियम के उदाहरण देता है, फिर शिक्षार्थी शिक्षक द्वारा विभिन्न उदाहरणों और समानताओं के आधार पर नियम बना रहे होते हैं। तो ये खोज उपागम के बारे में थोड़ी सी बात हुई। निर्देशित खोज विधि को परिभाषित निर्देशित निर्देशित खोज विधि को परिभाषित करने में कहा जा सकता है कि कदमों का एक क्रम, निर्देशित खोज विधि की परिभाषा यहाँ पर दे रखी है कि कदमों का क्रम जिसमें अभिकथन यदि आता है तो क्रम बहुत देर से आता है, इसका विशिष्ट अनुक्रम। अच्छा ये चीज छोड़ो, आप इसका क्रम याद रखो। सबसे पहले क्लियरिफिकेशन ऑफ रूल आ गया, इसके बाद जस्टिफिकेशन ऑफ रूल आ गया, फिर स्टेटमेंट दिया जाएगा और उसके बाद इसको अप्लाई करना सिखाया जाएगा। सबसे पहले यहाँ पे हुआ क्या, देखो निर्देशित खोज विधि की आप बात कर रहे हैं तो सबसे पहले तो क्लियर करा रूल को, फिर उसको जस्टिफाई करा, फिर बाद में स्टेटमेंट दिया और लास्ट में उसको अप्लाई करना सिखा रहे हैं बच्चों को। ठीक है, तो ये हो गई हमारी निर्देशित खोज विधि। इसमें नियम का स्पष्टीकरण किस तरह से किया जाएगा और औचित्य यानी जस्टिफिकेशन, उसका स्टेटमेंट और प्रयोग किस तरह से दिया जाएगा, उसको एग्जाम्पल के माध्यम से समझाया गया है। अब हम बात करेंगे इसके क्या-क्या लाभ हैं और इसकी क्या-क्या हानियां हैं। तो शिक्षण की प्रक्रिया अंतिम उत्पाद से अधिक महत्वपूर्ण है। यह शिक्षार्थियों में विषय के संबंधी रुचि उत्पन्न करता है। तो बच्चों में इंटरेस्ट जनरेट करने के लिए यह विधि बिल्कुल ठीक है। हर समय शिक्षार्थी नियम नहीं बना पाते और उसे शाब्दिक रूप नहीं दे सकते। तो खोज विधि में पाठ पढ़ाने के पूर्व शिक्षक शिक्षार्थियों को नियम बनाने में मदद कर सकते हैं। इस तरह से पढ़ाएं कि शिक्षार्थी नियमों को आसानी से बना पाएं। टीचर का काम है कि यार बच्चों को बच्चे नियम जनरेट नहीं कर पा रहे हैं तो उनको क्लियरिफिकेशन एंड जस्टिफिकेशन इस तरह से दिया जाए ताकि वह स्टेटमेंट जनरेट कर सकें।
विश्लेषण क्षमता, समस्या समाधान के लिए ज्ञान का संगठन आदि विकसित होते हैं, क्योंकि शिक्षार्थी द्वारा तैयार किए गए सभी अधिगम अनुभवों में सक्रिय रूप से प्रतिभागी होते हैं। शिक्षार्थी सीखने के प्रति रुचि लेते हैं, विज्ञान को स्वयं खोज कर रहे होते हैं। विषय वस्तु शिक्षक व शिक्षार्थियों से लगातार अंतःक्रिया होती रहती है। विषय वस्तु शिक्षक शिक्षार्थी तीनों लोगों की लगातार अंतःक्रिया होती रहती है, तो काफ़ी इससे फायदा मिलेगा। सूचना प्रोसेसिंग क्षमता का विकास होता है। इसकी सीमाएं क्या क्या हैं? पहली सीमा तो यह है कि इसमें समय बहुत ज़्यादा खर्च हो जाता है। दूसरी यह है कि कम क्षमता वाले विद्यार्थी इससे निराश हो जाते हैं, क्योंकि वह उतनी अच्छे तरीके से डिस्कवर नहीं कर पाते चीज़ों को। शिक्षकों और शिक्षार्थियों को बहुत प्रयास करने पड़ सकते हैं। विद्यालय में शिक्षार्थियों को देने के लिए पर्याप्त संसाधन होने चाहिए। सभी शिक्षक इस विधि द्वारा पढ़ाने में आसानी महसूस नहीं करते, मतलब सभी बच्चे टीचर इस तरह से नहीं पढ़ा पाते, उन्हें वो जो पहली वाली मेथड थी बहुत ज़्यादा सही लगती है। समय की इसमें कमी पड़ जाती है, संसाधन कई बार टीचर के पास भरपूर मात्रा में होते नहीं हैं। खोज विधि से पढ़ाना उच्च स्तर के उद्देश्यों को प्राप्त करने में अधिक प्रभावी है और निर्देशित खोज विधि से पढ़ाई पठन सामग्री का ज्ञान वर्णनात्मक विधि की अपेक्षा अधिक देर तक स्थायी रहता है। अगर आप वर्णनात्मक विधि से पढ़ाओगे तो बच्चे जल्दी भूल जाएंगे, क्योंकि बच्चे वहाँ पर उतना इंटरेस्ट ले नहीं रहते, बच्चे निष्क्रिय थे। यहाँ पर बच्चे सक्रिय होते हैं, तो इसका ज्ञान बच्चों के दिमाग में ज़्यादा देर तक अटक कर रहेगा, रुका रहेगा। <clears throat> इंक्वायरी अप्रोच और प्रोसेस स्किल, जांच उपागम की तरफ आ जाते हैं। इन सब उपागमों में एक चीज समान है, वह है शिक्षक द्वारा इन उपागम के विवेकपूर्ण प्रयोग से शिक्षण प्रक्रिया कौशल विकसित कर लेते हैं। तो ये भी से भी क्वेश्चन बन सकता है कि शिक्षक के जो शिक्षण के जो तीन उपागम है, तीनों में ही कौन सी चीज़ें जो समान हैं। इस उपागम को रिचार्ड सुकमैन, सुकमान है या फिर ये सचमैन है, सुकमान लिखा है, सुकमान ही देख लो आप, ओलिवर सोवर सवाव व कई अन्य शिक्षाविदियों ने दिया हुआ है। जांच उपागम खोज उपागम का ही विस्तारित रूप है। तो जांच उपागम कुछ अलग नहीं है, जो डिस्कवरी अप्रोच चल रही थी उसी को थोड़ा और एक्सटेंड कर दिया है, तो वो खोज उपा-, जांच उपागम बन गया है। हर जांच में खोज हमेशा होती है, परंतु हर खोज में जांच नहीं होती। इस विधि में कारण और प्रभाव संबंध स्थापित होता है। शिक्षक शिक्षार्थियों को कोई संकेत नहीं देता, शिक्षक शिक्षार्थियों को कोई संकेत नहीं देता, कारण और प्रभाव आपस में संबंधित रहेंगे कि कोई चीज़ किस कारण से हो रही है और उसका क्या प्रभाव पड़ रहा है। वास्तव में यह विधि शिक्षार्थी केंद्रित है, यह हम ऊपर ही बात कर ही चुके हैं। इस विधि में शिक्षक शिक्षार्थियों को एक समस्या प्रतिकूल घटना हल करने के लिए देता है, फिर शिक्षार्थी शिक्षक से प्रश्न पूछते हैं और आंकड़े इकट्ठा करते हैं। फिर शिक्षार्थी अलग-अलग परिकल्पनाओं का परीक्षण करते हैं और अंत में प्रतिकूल घटना के लिए एक संतोषजनक स्पष्टीकरण ढूंढ लेते हैं। देखिए इसका जो क्रम है तो बात वही हो गई। सबसे पहले टीचर एक आ, क्या कर रहा है, एक प्रॉब्लम दे रहा है, बच्चे शिक्षक से प्रश्न पूछ रहे हैं, आंकड़ा इकट्ठा कर रहे हैं, परिकल्पना बना रहा है, परिकल्पना का प्रश्न इस परीक्षण कर रहे हैं, फिर उसके बाद उसका स्पष्टीकरण ढूंढ लेते हैं। तो ये है। इसके क्रम की बात करें तो इसका क्रम वैसा ही है जैसा कि हमारा खोज उपागम में था। सबसे पहले क्लियरिफिकेशन, उसके बाद जस्टिफिकेशन, स्टेटमेंट और लास्ट में एप्लीकेशन। जोइसी और बेल के द्वारा जांच प्रशिक्षण पर आधारित है।
प्रश्न पूछने के मुख्य नियम इस प्रकार हैं। अच्छा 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 नीचे ये जो विधि दी गई है जोशी और बेल के द्वारा प्रस्तावित जांच प्रशिक्षण मॉडल पर आधारित है। कुछ नियम दिए गए, उन्होंने बोला कि प्रश्नों की भाषा ऐसी हो कि उत्तर हाँ या ना में आए। अच्छा, एक बार में शिक्षार्थी से जितने प्रश्न पूछ सकता है, मुझे लगता है हाँ या ना में ना आए होना चाहिए था। चलो देख लेते हैं और। शिक्षक सिद्धांत प्रमाणित करने के लिए उत्तर हाँ या ना में नहीं देता है। हम्म, ये ठीक है। इन्होंने ये बोला कि प्रश्नों की भाषा ऐसी हो कि उत्तर हाँ या ना में आए, ठीक है, लेकिन टीचर जब आंसर देगा तो वो हाँ या ना में आंसर नहीं देगा। मतलब बच्चों से पूछ रहा है तो बच्चे यस नो में दे सकते हैं, बट टीचर को आंसर उसको एक्सप्लेन करके देना होगा। आ, कोई शिक्षक किसी सिद्धांत का परीक्षण कभी भी कर सकता है, कभी भी शिक्षार्थी आपस में चर्चा करना चाहें कर सकते हैं, जांच करना प्रायोगिक किट का प्रयोग कर सकते हैं। जांच प्रशिक्षण की अवस्था यहाँ पर दे रखी है, ये अवस्था एग्जाम से पूछ ली जाती है। सबसे पहले समस्याओं का सामना करो, आंकड़ों को इकट्ठा करो, फिर आंकड़ों का प्रयोग करो, फिर परिकल्पना बनाओ, परिकल्पना का प्रशिक्षण करो, फिर जांच का विश्लेषण करो, ठीक है। एक घटना यहाँ पर दे रखी है जांच के लिए, चाहे तो पढ़ सकते हैं वरना स्किप भी कर सकते हैं, एक एग्जाम्पल तरह से दे रखा है। फिर वो ये यहाँ पर आप नियम का स्पष्टीकरण करोगे तो एक एग्जाम्पल के माध्यम से इन्होंने बताया जो हाँ ना में हाँ ना में उत्तर आ रहे हैं। फिर वही है justification, statement and application, rules को अप्लाई करना। लाभ इसके क्या क्या है, लाभ के बारे में पढ़ लें। ये सोच को उत्तेजित करने वाली विधि है, इसे अलग तरह की सोच को बढ़ावा मिलता है, उसका पोषण मिलता है। तो हम कह सकते हैं थोड़ा सा ब्रेन स्टॉर्मिंग यहाँ पर बच्चे का डेवलप होगा, बच्चे के दिमाग का, बच्चा अपने दिमाग का यूज़ करेगा यहाँ पर। इससे शिक्षार्थियों में जांच प्रक्रिया का विकास होता है। इसमें बच्चे आंक डाटा को इकट्ठा करना, परिकल्पना विकास करना, प्रशिक्षण करना, प्रतिकूल समस्या समा घटना समस्या का संतोषजनक स्पष्टीकरण, ये सारी चीज़ें। अधिगम चुनौतीपूर्ण व आनंददायी हो जाती है। शिक्षार्थी स्वतंत्र रूप से सीखते हैं, वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास होता है। शिक्षार्थी जान जाते हैं कि ज्ञान अस्थायी स्वभाव का है, कोई सिद्धांत कभी भी बेहतर स्पष्टीकरण मिलने पर बदल सकता है, तो ये इससे हो जाएगा। कारण प्रभाव का संबंध स्थापित हो जाते हैं, ये उस क्षेत्र के सिद्धांत के विकास के लिए आवश्यक है। तो कारण प्रभाव के बीच संबंध स्थापित हो जाते हैं, जैसे कपड़े गर्मी में कपड़े जल्दी सूखते हैं और फिर बरसातों में नहीं सूखते हैं, तो का, क्या कारण है, उसका क्या प्रभाव पड़ रहा है, तो ये सारी चीज़ें। सीमाएं वही है यार, समय अधिक खर्च होता है, पैसा अधिक लगेगा, संतोष संतोषजनक स्पष्टीकरण ना मिल पाते हैं तो विद्यार्थी निराश हो जाते हैं। हर टीचर ऐसी सिचुएशन क्रिएट नहीं कर पाता, टीचर बहुत इफेक्टिव चाहिए, तो ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। प्रोफेसर कोठारी के कथन है कि भारत का भविष्य सभी कक्षाओं में रूप लेता है। ये स्टेटमेंट पढ़ लेना, एग्जाम में आ जाए तो, ठीक।
तो ये यूनिट हमारी होती है कंप्लीट। इसके बाद हम बात करेंगे यूनिट फोर के बारे में। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यदि आपको कोई भी डाउट रहता है तो आप कमेंट कर सकते हैं। telegram channel पर मेरी आईडी डली हुई है, आप डायरेक्ट मुझसे टेलीग्राम पर टेक्स्ट के द्वारा भी पूछ सकते हैं, कोई भी अगर आपके पास क्वेरी हो तो। क्लास ज्वाइन करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।